Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ आर्थी टेली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज की अथेय में हम आपको बताएंगे कि टेली प्राइम में बैलन्स शीट क्या है और उसे कैसे देखते हैं इससे पहले वाली वीडियो में हमने Profit and Loss Account के बारे में बताया था यहां हमने वापस Profit and Loss Account उपन कर लिया है देखें इसमें हमें जो Net Profit प्राप्थ हुआ है पहले उसे Capital Account में ट्रांसफर करना होगा इसके बाद हम बैलन्स शीट पर काम कर सकेंगे ध्यान रखें जब Profit होता है तो उसे Capital में जोड़ा जाता है जिससे Capital बढ़ती है Net Profit को Capital में जोडने के लिए Capital Account को Credit करते हैं और Profit and Loss Account को Debit करते हैं और जब Loss होता है तो Net Loss को Capital में से कम किया जाता है जिससे Capital कम होती है उसके लिए Capital Account को Debit करते हैं और Profit and Loss Account को Credit करते हैं चलिए हम Net Profit को Capital Account में Transfer करने के Entry कर लेते हैं Voucher के लिए V Press करें ध्यान रखें ये Entry Journal Voucher में Record की जाती है उसके लिए F7 Press करें यहां आपको एक बात और बता दें कि ये Entry Prior 31 March में ही की जाती है ये देखिए Date 31 March आ रही है चलिए आगे बढ़ते हैं जैसा कि अभी हमने देखा था Profit हुआ है तो उसे Transfer करने के लिए Profit and Loss Account को Debit करना होगा और Capital Account को Credit करना होगा अब नीचे Narration में Type कर रहे हैं Being Net Profit Transfer to Capital Account और इस स्क्रीन को Accept कर लेते हैं अब हम इस Transaction का प्रभाव Capital Account ओपन करके देख लेते हैं देखिए 44,327 रुपे Profit होने से हमारे Capital Account का Balance बढ़कर अब 8,78,327 हो गया है जिस तरह Tally हमें Trial Balance और Profit and Loss Account खुदी बना कर दे देता है उसी तरह Balance Sheet भी Tally खुदी बना कर दे देता है वैसे हम आपको Manual Accounting की Process के बीच Balance Sheet के बारे में हमारी वीडियो नंबर 10 में बता चुके हैं फिर भी जो ज़रूरी है उसे फिर से समझ लेते हैं Trial Balance में हमने Liabilities, Assets, Income और Expenses के सभी Legers के Closing Balance देखे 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 जिसमें से Income और Expenses के सभी Legers के Balance Trading and Profit and Loss Account में चले गए हैं और उससे हमें जो Profit हुआ था उसे हमने Capital Account में Transfer कर दिया है इस तरह से हमारे Income और Expenses के सभी Legers समाप्त हो गए हैं अब हमारे पास सर्फ Assets और Liabilities के खाते बचे हैं और इनी के आधार पर Balance Sheet बनाई जाती है चले अब आपको यह बता देते हैं कि Tally Prime में Balance Sheet कैसे देखते हैं इसके दो तरीके हैं पहला Gateway of Tally में आप Reports के अंतरकत Balance Sheet देख रहे हैं और दूसरा यदि आप Tally में कोई काम कर रहे हैं और Balance Sheet देखना चाहते हैं तो Go To पर क्लिक करें देखें यहां भी Balance Sheet दिखाई पड़ रही है हम Gateway of Tally पर Balance Sheet के लिए B प्रेस कर रहे हैं यह देखें Balance Sheet आ रही है देखें इसमें उपर Period दिखाई नहीं पड़ता उसके स्थान पर एक तारीक दिखाई पड़ती है वास्तव में इसका Period वर्ष के प्रारंब से जिस तारीक में हमने आखरी Transactions Record किये होंगे जो कि यहां पर 31 March 2021 है वो दिखाई पड़ रहा है ध्यान रखें जब भी कोई Report उपन करें तो सबसे पहले उसका Period जरूर चेक करें हम Period चेक करने के लिए F2 प्रेस कर रहे हैं यह देखें यहां From में वर्ष प्रारंब की तारीक 1 April 2020 आ रही है और उपर 31 March 2021 दिखाई पड़ रही है यानि पूरे वर्ष का Period आ रहा है और यही Period हमें चाहिए Detailed Balance Sheet देखने के लिए Alter और F5 प्रेस करें अब जिन सब ग्रुप्स में Legers दिखाई नहीं पड़ रहे हैं यदे आप उनके Detail देखना चाहते हैं तो उन पर जाकर Enter प्रेस करें यह देखें इस सब ग्रुप्स में जितने भी Legers बने हैं वो दिखाई पड़ रहे हैं स्केट की प्रेस करके हम वापस पहले वाली स्थिति में चलते हैं आगे बढ़ने से पहले हम एक बार Balance Sheet की परिभाशा भी देख लेते हैं Balance Sheet एक निश्यत तारीख को तयार किया जाने वाला ऐसा स्टेट्मेंट है जिसमें एक तरफ व्यवसाई की पूंजी यानि Capital और Liabilities को और दूसरी तरफ Assets को एक निश्यत प्रारूप और क्रम में दशाया जाता है इसे प्रायर वर्ष समापती पर बनाया जाता है इसकी कुछ मुखे बाते भी समझ लेते हैं जैसे कि अभी तक हम जहां भी काम कर रहे थे वहाँ देबिट और क्रेडिट ऊपर लिखा होता था पर बैलेंशीट में इस तरह नहीं लिखा जाता है इसमें लेफ्ट साइड में लायबिलिटीज के सभी खाते और राइट साइड में असिट्स के सभी खाते एक निश्यक्रम में लिखे जाते हैं इस balance sheet से हमें हमारी पूरी आर्थिक स्थिति की जानकारी प्राप्त हो रही है जैसे हमें क्या देना है, क्या लेना है और नीचे के और आप profit and loss account लिखा देख रहे हैं उसके नीचे current period का profit दिखाई पड़ रहा है और उसी के नीचे transferred भी लिखा है इसका मतलब है कि हमने profit को capital account में transfer भी कर दिया है यहां हमें कितना profit हुआ, ये तो मालुम पड़ ही रहा है साथ ही ये भी मालुम पड़ रहा है कि इस profit के बाद वर्तमान में हमारी पूंजी बढ़कर अब कितनी है यदि आप इसे vertical format में देखना चाहते हैं तो change view पर क्लिक करें ये vertical दिखाई पड़ रहा है, enter press करें ये देखिए vertical format आ गया है फिर से पहले वाली इस्तिती में जाने के लिए control और edge keys को press करें देखिए horizontal लिखा आ रहा है, enter press करें आए अब हम आपको manual accounting के balance sheet भी बता देते हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि दोनों में सिर्फ presentation का थोड़ा सा फर्क है अंत में हम आपको एक मुख्य बात बताना चाहेंगे कि जब हम tally पर accounting करते हैं तो tally हमारे transactions को analyze करके हमें बहुत सारी reports बना कर देता है जिनसे हमें व्यापार से संबंधित विभिन जानकारी प्राप्त होती है इन्हे reports में से कुछ के बारे में एक चार्ट के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं सभी प्रकार के financial reports को हम दो भाग में बाट सकते हैं पहली final accounts reports और दूसरी management information system reports final accounts reports व्यापार या व्यवसाई की आर्थिक स्थिती बताती हैं इनका उप्योग कई स्थानों पर किया जाता है जैसे इनी के आधार पर हमें financial institute जैसे bank इत्यादी हमें लोन देते हैं इनी के आधार पर हम income tax का return भरते हैं इसके अंतरगत तीन reports आती हैं trial balance, profit and loss account और balance sheet हम इन तीनों के बारे में आपको बता चुके हैं अब पात करते हैं management information system reports यानी MIS reports की इसके अंतरगत 5 reports आती हैं stock summary, day book, cash and bank book, purchase register and sales register, तथा journal register इन में से हम आपको stock summary और day book के बारे में बता चुके हैं और बागी reports के बारे में आगे बताएंगे जैसा कि इस report के नाम से ही इस पश्ट है यह management यानी व्यापार और website चलाने वालों के लिए उपयोगी होती है जैसे मालिक, manager, इत्यादी के लिए आपको याद होगा कि हमने day book में बताया था कि व्यापार का स्वामी यदि यह जानना चाहता है कि हमारे व्यापार में किसी भी निश्यत तारीक को क्या काम हुआ तो इसके लिए उसे उस तारीक के सभी vouchers खुलकर देखने की जरूरत नहीं है वो day book खुलकर शिगरता से यह जानकारी प्राप्त कर सकता है इसी तरह स्टॉक समरी से यह पता चलता है कि कौन सा माल ज्यादा बिखता है और किस मेहने में ज्यादा बिखता है कौन सा माल कम बिखता है और इसे आधार पर ज्यादा बिखने वाला माल सही समय पर कम मुली पर एकटा खरीदा जा सकता है इसे तरह कम बिखने वाले माल का स्टॉक कम कर सकते हैं इस तरह से ये रिपोर्ट्स समय और पैसा दोनों बचाने के लिए बहुत उप्योगी है इसे के साथ हमारा टैली प्राइम का बेसिक लेवल पूरा हो गया है दूसरी वीडियो से लेकर दसवी वीडियो तक जिस सरल तरीके से हमने आपको पूरा मैन्यूल अकाउंटिंग संक्षित में बताया वो ही काम उसी सरल तरीके से ग्यारवी वीडियो से लेकर के चैली वीडियो तक टैली प्राइम में भी पूरा कर लिया है हमें विश्वास है कि अब आपको इतना confidence हो गया होगा कि टैली सीखना बहुत ही आसान है इसके बाद वाले लेवल से हम थोड़ा कठिन की और बढ़ेंगे हम आपको टैली सिखाने के लिए भरपूर प्रयास कर रहे हैं और आपसे भी सीखने के लिए इसी तरह के प्रयास के आशा करते हैं हमारे इस प्रोजेक्ट का एक मात रुद्देश्य है आपको रोजगार के योगे बनाना और यदि आप स्वैम का व्यवसाइट कर रहे हैं तो आप उसे अच्छे से चला सके यही हम चाहते हैं